दोस्तों पता है, RCP की टीम ने कैसे न कैसे गुटने टेक टेक कर टेक कर टेक कर टेक टेक कर 182 रनों का स्कोर सेट किया था, लेकिन दोस्तों KKR के मातर 4 गेंद बाजों ने मातर 4 प्लेयर्स ने अर्थी पे उठा के जैसे समसान घाट में रख दिया हो और मातर चार ही बल्ले बाज उसे स्कोर को बना के इस मैच को अपने नाम कर लिये और छे विकिट से इस मैच को अपने नाम कर लिया तो अब कुछ मिला के ऐसा लगने लगया दोस्तो जब से हैद्राबाद और मुंबई का मैच हुआ है तब से ऐसे लगने लगया गेंदबाज और फिल्टर्स रहे के बोल को टाटा बाय बाय करने लगए और वो भी कैसे चोवीच में एक बार फिर से देखने को लगए और सौईष छक्के जब देखने को मिले तो जुझ में बास रहे है जा जाय यार तो दर बाउंटरी के पहार ही है जाателяullie दर मताना मेरे तो अक्यला खड़ा हूँ उधर परिशान करने के लिए मताना उधर क्राउड की तरफ जा यार और बारी-बारी से उनको चोट पड़ने लग गई तो आज का मुकाबला कुछ इस तरह से हुआ दोस्तों वीडियो को पूरा देखना और वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना दोस्तों आरसी भी ने आज बैटिंग करना शुरू की और बैटिंग करने आये फैप जाते हैं यह लो यार विराट भाई हम तो आ गए अब आप जाओ कैसे ना कैसे करके ना एक बड़िया सा इसकोर जरूर सेट कर देना फिर विराट भाई आते हैं अरे यार तू टैंसन मतले मैं जा रहा हूं अभी अभी चोको चको की जाम बांदूंगा और विराट भाई बता है इतने जबरतसति के लिए लिए लगाते लिए यह यहार विराट भाई आकыс नप्ली, पहले ही हार मान लेगी और पहले ही हार मान ओंते हुए बोल स्याता आप हैं लिएार बनने जा रहे हो यार अभी तो विराट ही रहो गते सब्हुत गर अभी तो हमने जल्वा स्टार्ट किया है और विराट भाई 69 गेंदों में आराम से 83 रनों के पारी खेल जाते है वो तहीं लाजवा विनिंग्स कहलते हैं फिर उसके बाद में दोस्तों केमरान गृीन खेल सकते हैं तो हम तो अभी गृीन हैं हम क्यों नहीं कहलेंगे तो गृ नीन भाई ने 21 गिंदों का सामना किया और 33 रन बना दिये जिसमें दोस्तों दो चके और 4 बाउंडरीज लगाए फिर एक और जबर्दस्त प्लेयर दोस्तों ग्लेन मैक्सवेल आते हैं अरे भाई हम तो मैक्सवेल है मैक्सवेल और मैक्सवेल किसी से पीछे नहीं रहने वाल है वह तो बल्लेबाज हो ही नहीं सकता क्योंकि जब से आर सीबी और उसके संराइजस हिद्राबाद और मुंबई इंडियंस के बीच मैच हुआ है दोस्तों चक्का तो लगने ही वाला है 38-38 चक्के जहां पे लग गए अब तो चोके का तो काम ही नहीं है और जो चोका लग लेकिन आपकी बार रजट पाटिदार कुछ खास नहीं कर पाते हैं रजट पाटिदार करते हैं सोरी भाईया सोरी आर टो प्लेसेस भाई हमें माप कर देना आज हम नहीं खेल पाएंगे और चार गेंदों का सामय करने के बाद तीन रन बनाकर आउट हो जाते हैं क्योंकि बनने तो आये थे यहां रियान पराग लेकिन रियान पराग की बार हर कोई नहीं केल सकता वो तो आउट हो गए और फिर एक बार पिर से अनुजरावत भी आये थे भाई हम तो विकेट कीपर है हम तो जबरतस्त बल्ले बाजी करेंगे और अनुजरावत भी मातर तीन रन बना कर आउट हो गई लेकन फिर ओर दूर्टी इस कार्थियू ऑर भाई विकेट अभी लिगे के अब हमने करने हो तुम थोड़ा आराम करो और वो शुचक्य कांतर व्लत स करेंगे ऑने 10 लाइक आज में बनाए वंस्कृत तीन जबरतस्त चक्के मातर दोही रन उन्होंने पैदल दोड के लिए थे और दिनेश कारतिकी आतिस सी पारी के बदल अर्शीपी का स्कूर 182 रनों के पार चला जाता है छे विकेट जरूर उन्होंने गवाए अब 182 रनों के स्कूर का पीछा करने के लिए कोलकता नाइट के लिए सबसे पहले जाने माने खिलदर सुनील नाइराएंड अपनी जादूई गेंद का करामाति जिस परकार दिखाते हैं यहां भी पल्लेक से उसी परकार जादू दिखाने आ गए और उन्होंने आते ही दोस्तों आती सी पारी ऐसे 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 करके चक्के लगाना शुर बोर्ड पे लगा दिये उनका साथ देते हुए दोस्तों फिलिफ सॉल्ट ने भी बीस गेंदो का सामना किया और तीस रन बना डाले जिसमें दो चक्के और दो चोके सामिल थे फिलिफ सॉल्ट के अलावा भी अगर हम बात करें दोस्तों तो वैंकटेस ऐयर जो आपने 2030 में भी देखा होगा अब की बार इस IPL में एक बार फिर से धम्मा के तार रूप में बल्ले बाजी करना सुरू कर देते हैं और तीस गेंदों का सामना करने के बाद 50 लगा डालते हैं जिसमें चार बड़े बड़े लंबे लंबे चक्के और तीन गजब की क्लासिक बाउंटरी आप ऐसा करो मैं आजाता हूँ वेंकटेस भाई फोन करते हैं हलो स्रेस भाई यार ऐसा करो मैं आजाता हूँ क्योंकि जीतने लाइक तो टारगेट मैंने जो था उसका पीछा करते हुए बराबरी पे ला दिया है अब आप आजाओ और अपनी कप्तानी पारिक खेल जाओ ठीक है यार वेंकटेस भाई मैं आजाता हूँ वरना मैं केके आर को क्या मो दिखाऊंगा तो वेंकटेस भाई जल्दी से कहते हैं लो आजाओ यार मैं आउट होके आ रहा हूँ अब आप आजाओ तो फिर स्रेस भाई जाते हैं और 24 गेंदे में 24 गेंदों का सामना करने के बाद 49 रन बना देते हैं जिसमें दो जबर्दस्त सुपर डूपर शिक्स और जबर्दस्त क्लासिक बाउंडरी उनके बल्ले से देखने को मिलती है तब रिंकु सिंग भी बल्ले बाजी करने के लिए आते हैं और पांच गेंदों में पांच रन बना देते हैं तब लास्ट म स्रेस भाई कहते हैं अरे यार रुको रुको अभी मुझे एक जीत का 6 ओर लगाने दो पर स्रेस भाई के बल्ले से जीत का 6 देखने को मिलता है और इस तरह से दोस्तों कोलकता नाइट राइडर्स इस मैच को साथ विकेट से अपने नाम कर लेती है तो ऐसे साथ विकेट से ये कोलकता नाइट राइडर्स ने ये मैच जीता और दोस्तो इस मैच को जीतने के सबसे बड़ी भूमी का किसकी रही वेंक टेस आयर की वहीं विराट कोली का जो अर्द सतक था वो पूरी तरह से फ्लॉप हो गया विराट भाई विराट भाई हां मैं वेंक टेस बोड़ा अरे यार आयर भाई आपने यार कंला कर दिया आप आज मेरे सतक अर्थ सतक पे हना जो नोटिस लिकवा दिया आ एक बार फिरlex centrale है किसी इ 배 स्था तो दोस्तों वीडियो अगर आपको अच्छा लगाओ वीडियो को लाइक जरूर करना और हमारा जो यह हाइलाइट का वीडियो इसी तरह के आगे भी वीडियो देखते रहने के लिए अभी चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन को जरूर प्रेस करें मिलते हैं एक और ऐ कैसे ही नए वीडियो में तब तक के लिए